दोस्तों मनिपूर में स्थिती दिन पर दिन बिगड़ती चली जा रही है दिन पर दिन इतनी भयावे होती चली जा रही है जिसका कोई आकलन नहीं है ये बात ना सिर्व वहां के विपक्ष ने बलकि वहां रह रहे आम नागरिकों के साथ साथ वहां के बीज़ेपे के नेता भी यही बात कह रहे हैं और बार बार यह बार दोरा रहे हैं वगर उनकी बातों को नजरंदास करने का नतीजा क्या हुआ है जरे ये सुन लिजे दोस्तर क्योंकि उनको नजरंदास किया गया तो नतीजा निकल कर सामने आया है कि मनिपूर में कर्फ्यू तोड़ दिया गया वहाँ प्रदर्शन कारियों और पुलिस के बीच जड़प हुई और हद तो तब हो गई जब प्रदर्शन कारियों ने मुख्यमंत्री के निजी आवास पर हमला बोल दिया जिहां निजी आवास पर हमला करने की कोशिश हुई मनिपूर में हालात कितने बिगड़ चुके हैं आपको इस खबर में ना सिर्फ हम बताएंगे बलकि तस्वीरे जो सामने आ रही है वो भयावे तस्वीरे दिखाएंगे उसकार में नाम है जो एंटी जा और आप देख रहे हैं दे वीपी एंटी वी मनिपूर की राजधानी इंफाल में हाला जो है दोस्तों इतने जादा बिगड़ चुके हैं खराब हो चुके हैं कि अब इस हिंसा से सीएम का घर भी अच्छूता नहीं रहा प्रदर्शन कारियों को पुलिस ने रोका तो पुलिस से जड़प हुई मनिपूर के सीएम एन बिरेन सिंग ने शांती बहाल होने का फरजी दावा किया था और जिस दिन दावा किया था हैरानी आपको होगी कि उसी दिन उनके निजी आवास पर हमले की कोशिश हुई है हाला कि बताया है यह जा रहा है मुख्यमंत्री उस समय अपने निजी आवास पर मौजूद नहीं थे मुख्यमंत्री आवास अलग होता है दोस्तों मुख्यमंत्री का निजी आवास अलग होता है तो फिर से महौल जो है हिंसक तब हुआ है जब से इंटरनेट पर दो लापता छातरों के शब की तस्वीर वाइरल हुए वो दोनों छातर मेते ही समुदाई से बताए गए इसी के बाद राज्य में हिंसक प्रदर्शन की शुरुआत हो चुकी है शेहर में कर्फ्यू लगा हुआ है लेकिन आप उसका कोई मतलब नहीं रह गया है क्योंकि हिंसा की आज मुख्यमंत्री के निजी आवास तक पहुँच चुकी है आपको सामने आए घटना का जो वीडि सामने आई है वह आपको बिना देर की दिखा देते हैं तस्वीरे देखें आपको हैरानी होगी दूस्ते यह तस्वीरे देखर वीडियो देखें तो यह हाल है इस वक्त मनिपुर का मामला राजुधानी इंफाल तक जा पहुचा है और उस पर भी सीधा मुख्यमंत्री आवास तक जा पहुचा है भीड जब कर्फ्यू तोड़कर आगे बढ़ने लगी तो सुरक्षा बलो ने कई राउंड आसू गेस के गोले दागे और भीड को सीएम के पुराने आवास से सौ से एक सो पचास मीटर दूर रोकने में वो सफल रहे यानि डेड़ सो सो डेड़ सो मीटर तक ही दूरी पर थे प्रदर्शनकारी मुख्यमंत्री का सरकारी आवास इससे अलग है जहां भारी सुरक्षा हरसवे तैनात रहती है की हुई उसके खिलाफ कार्वाही करने की बात कही है इन विधायकों ने गिरे मंत्री अमिट शाजी से यह गुजारिश की है कि जो cbi कि जाज कराने के आप बात करना है उसमें तेजी लाई जाए यानि समझ में आ रहा है आपको तेजी नहीं है हाला कि जब मुख्यमंत्री के निजी आवास पर हमला होने पर खुद मुख्यमंत्री ने अभी तक कुछ नहीं कहा है तो फिर अमिट्शा जी इनने ताओं का अगरे केसे सुनेंगे भला ये बड़ा सवाल है मनिपूर हिंसा प्रदेश बीज़पी अध्यक्ष ए शार्दा देवी है दोस्तो इन्होंने मनिपूर हिंसा पर बयान दिया है बयान इनका सामने आए है साफत तोर पर इन्होंने कहा है कि हालात इतने बुरे हैं कि मुझे लग रहा है कि उगर भीड कही मेरा घर जला देगी कल मेरे घर पर अटैक हुआ है मेरी बेहन को पथर से चोट लगी है यह कहना है बीजेपी अध्यक्ष मनिपूर की बीजेपी अध्यक्ष का दस्तों समझे इस बात को कि वहां हालात कितने भायावे हो गए हैं और स नीमत समझे कि उस वक्त मुख्यमंत्री आवास पर नहीं थे हाला कि इस बारे में कोई जानकारी नहीं है कि उनकी फैमली से वहां पर कोई मौजूद था या पर नहीं था लेकिन सुरक्षा बलो ने अगर उनको रोका नहीं होता तो महज सो से डेड़ सो मीटर की दूरी पर प्रिदर्शनकारी थे सोचे क्या अनोंगी हो सकती थी तो क्या अभी भी हमारे देश की सरकार जागी नहीं है क्या अभी भी महां से कोई और भयावे तस्वीरानी बाकी है तब जाकर जागेंगे आप क्या कोई उपाए निकाला जा सकेगा मनिपुर की हिंसा का ये बड़ा सवाल दोस्तों इस वक्त उठ रहा है इस पूरी खबर को लेकर आप क्या सूठते हैं आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा वीडियो अगर आपको पसंद रहा हो तो वीडियो को हुआ